कामयाबी उन्हीं को हासिल होती है जिनके हौसलों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता जनाब, हौसलों से उड़ान होती है। नमस्कार, राम राम जी, मैं हूं आपका अपना कुमार और स्वागत है आपका आज की हमारी स्पेशल कवर स्टोरी में। आज की इस कवर स्टोरी में हम बात करेंगे हरियाणा की बेहतरीन और मधुर आवाज़ की धनी सिंगर renuka panwar और बॉलीवुड के दमदार एक्टर नवाजुद्दीन सिद्दीकी की ताज़ा मुलाकात के बारे में। रेणुका ने केवल हरियाणा ही नहीं, देश विदेशों तक अपनी आवाज़ के दम पर अलग पहचान बना ली है। उनका जन्म बेशक यूपी के छोटे से गांव खेकड़ा में हुआ हो, लेकिन हरियाणवी मां बोली को सम्मान दिलाने में उनके अहम योगदान की वजह से अब रेणुका हरियाणा की भी उतनी हो चुकी है जितनी वो यूपी की है। रेणुका अपनी कामयाबी की उड़ान भर चुकी है और अब वो वक्त दूर नहीं जब रेणुका की आवाज़ पर बॉलीवुड भी थिरकने वाला है और इसकी महक रेणुका की नवाजुद्दीन सिद्दीकी से मुलाकात के बाद आने लग गई है। आने वाले टाइम में क्या पता आपको चटक मटक गाने पर सपना की जगह आलिया भट्ट
ओ घाली आख्या में शाही रविंदी माथे पे लाई।
और कबूतर गाने पर प्रांजल की जगह कटरीना नाचते हुए दिखाई दे जाए।
देख के खासे बलम मेरा वो जिठा, मन देख के हंसे देख के खासे।
खैर वो तो वक्त बताएगा, लेकिन मुलाकात के बाद एक आशा की किरण जरूर दिखाई दी है और सूत्रों से मिली खबर अनुसार नवाजुद्दीन सिद्दीकी जी रेणुका से काफी प्रभावित हुए हैं और उन्हें जल्द ही बॉलीवुड के किसी प्रोजेक्ट के लिए अप्रोच कर सकते हैं, जिसका इंतजार हर हरियाणवी म्यूजिक प्रेमी को रहेगा। चलिए अब आपको पूरा मामला समझाते हैं, रेणुका और नवाजुद्दीन की ये मुलाकात कब और कैसे हुई। कुछ दिन पहले नवाजुद्दीन की फैमिली ने अपने पैतृक गांव बुढ़ाना में माटी नाम का रेस्टोरेंट खोला और उसके उद्घाटन पर नवाजुद्दीन के भाई फैजुद्दीन सिद्दीकी जी ने रेणुका को भी इस सब अवसर पर आमंत्रित किया। उद्घाटन पर भीड़ ज्यादा हो जाने की वजह से रेणुका और नवाजुद्दीन जी की अच्छे से बातचीत नहीं हो पाई, इसलिए फैजुद्दीन जी ने रेणुका और उनके बड़े भाई विकी को पर्सनली अपने घर पर इनवाइट किया, जहां पर रेणुका की नवाजुद्दीन भाई के साथ काफी देर तक बात हुई। साथ ही काम को लेकर भी दोनों के बीच खूब गुफ्तगू हुई। इसके बाद रेणुका को नवाजुद्दीन भाई की माता श्री से भी आशीर्वाद मिला। कुल मिलाकर रेणुका की नवाजुद्दीन से मुलाकात पूरी हरियाणवी इंडस्ट्री में बॉलीवुड में हरियाणवी सॉन्ग की एंट्री को लेकर उम्मीद जाग उठी है। इसके अलावा रेणुका ने बागपत विधायक योगेश धामा जी के साथ उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी से भी मुलाकात की। योगी जी ने रेणुका की काफ़ी प्रशंसा की और उन्हें सरकार की तरफ से हर संभव मदद देने का आश्वासन और आशीर्वाद दिया। तो ये थी जी आज की हमारी स्पेशल कवर स्टोरी। पसंद आए तो लाइक कर देना और ना पसंद आए तो कमेंट कर देना वजह के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बहुत मेहनत लगती है इस तरह की वीडियो बनाने में। अगर इतनी मेहनत घर पर कर लेता तो वो घर वालों की इतनी मार नहीं पड़ती जितनी आज भी पड़ती है। तो याद से चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिलहाल के लिए इतना ही, फिर हाजिर होंगे किसी और कवर स्टोरी के साथ। तब तक के लिए दे इजाजत, राम राम।
डर लागे से ठाके कदे ले जाना यमदूत पिया। धक धक धड़के।